नमस्कार, एक बार फिर से हम स्वागत करते हैं आपका। हम लोग बात कर रहे हैं किसके, प्रोटोकॉल की सीरीज में। किसने बात कर रहे हैं हम लोग? प्रोटोकॉल की सीरीज में बात कर रहे हैं। तो जो हमारा अगला टॉपिक है वो हमारा है trivial file transfer protocol. Means इसको हम लोग कहते हैं FTP। क्या कहते हैं इसको? FTP कहते हैं। ये हमारा जो होता है it is used basically for file transfer. हमने बताया था आप लोगों को FTP में कि File Transfer करने के लिए जो हमारा यूज होता है वो होता है FTP। ये भी हमारा File Transfer करने के लिए ही यूज होता है। मींस क्या हुआ कि अगर हमें File Transfer करना है तो TFTP और FTP दोनों का यूज कर सकते हैं बेसिकली। लेकिन एक प्रॉब्लम होती सबसे बड़ी, जो आप लोगों के लिए जानना बहुत बड़ी है, और मैं एक टू द पॉइंट बात कर रहा हूं दोस्तों, इसलिए हमारी वीडियोस छोटी-छोटी होती है, ध्यान रखिएगा। तो आप लोगों को छोटी-छोटी वीडियो पसंद भी आनी चाहिए और दोस्तों आप लोगों को शेयर भी करना है। तो हम किसकी बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं ट्रिवियल की बात कर रहे हैं, ठीक है। किसकी बात कर रहे हैं? Trivial transfer, file transfer protocol की बात कर रहे हैं। तो इसमें क्या होता है, इसमें भी हम लोग फाइल को ही ट्रांसफर करते हैं। क्या करते हैं? फाइल को ही ट्रांसफर करते हैं। लेकिन, लेकिन एक बात जान लीजिए कि इसमें विदाउट ऑथेंटिकेशन भी हम लोग क्या कर सकते हैं, विदाउट ऑथेंटिकेशन मींस इसको हम लोग क्या कहते हैं हिंदी में, सर्टिफिकेशन। मींस हमें कोई विदाउट सर्टिफिकेशन भी हम लोग डेटा को ट्रांसफर कर सकते हैं, हमें कोई आईडी पासवर्ड नहीं चाहिए होता है, हम आसानी से TFTP का यूज अपने लाइफ में, अपने दिनचर्या में कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोगों को कोई सुझाव देना तो आप लोग एक बार कमेंट जरूर करेंगे, क्योंकि हम आपके कमेंट का वेट करते हैं, कमेंट का रिप्लाई देंगे। और आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।